ये सभी शब्द जैसे नाम मात्र का तरीका नहीं है, कहीं ऐसा ना हो, दिलवा दो, यहीं तो, उसी जगह तो, चाहे जो हो, करने के बाद उतार चढ़ाव, इधर उधर, ये सभी ऐसे कई सारे शब्द जो अंग्रेजी बोलने में काफी ज्यादा उपयोगी है। तो इस वीडियो में इन सभी शब्दों का सभी प्रयोग सीखेंगे। जैसे नाम मात्र का, नाम मात्र का अंग्रेजी होता है सो कॉल्ड, मतलब सिर्फ नाम का, कोई काम का नहीं है। वो नाम मात्र का दोस्त है, मतलब वो काम का नहीं है, कभी जरूरत पर साथ नहीं देता, सिर्फ नाम मात्र का है। तो सेंटेंस बनाएंगे, he is so called friend, वो नाम मात्र का दोस्त है। रवि नाम मात्र का डॉक्टर है, मतलब उसे इलाज करने नहीं आता, रोगी को ठीक नहीं कर पाता, नाम मात्र का है, पैसे ठगता है। Ravi is so called doctor. Suman नाम मात्र का इंजीनियर है, Suman is so called engineer. तो किसी भी नाउन के साथ आप लगा सकते हैं, नाम मात्र का किताब है, नाम मात्र का दोस्त है, नाम मात्र का ये है, नाम मात्र का वो है, तो इससे हम बोल सकते हैं। तो नाम मात्र का अंग्रेजी होगा सो कॉल्ड। यह तरीका नहीं है, इसके लिए अंग्रेजी होगा not the way. Not the way, यह तरीका नहीं है, उससे बात करने का यह तरीका नहीं है। It is not the way to talk to him. It is not the way, इसके बाद टू वी वन, इसके बाद फिर कोई भी नाउन या कोई भी अदर वर्ड लगा सकते हैं। किताब पढ़ने का यह तरीका नहीं है। It is not the way to read the book. Ravi से मिलने का यह तरीका नहीं है। It is not the way to meet Ravi. यहाँ पर वे के बाद टू वी वन लगा देंगे, जो भी काम करने का तरीका नहीं है, इसके बाद कोई भी ऑब्जेक्ट या अदर वर्ड। कहीं ऐसा ना हो कि, इसके लिए अंग्रेजी होगा लेट्स, अभी आप देखिए लेस्ट, इसके बाद डॉट आएगा, फिर सब्जेक्ट और शुड। जहां पर लेस्ट आ गया उसके साथ तो शुड आना ही है, ये कंपलसरी है। इसे कहीं ऐसा ना हो कि तुम गिर जाओ, आप किनारे में खड़े हो, किनारे में बैठे हो, कहीं ऐसा ना हो कि तुम गिर जाओ। तो सेंटेंस बनाते हैं, lest you should fall down. कहीं ऐसा ना हो कि वे लोग सो जाएं, लेस्ट दे शुड स्लीप। कहीं ऐसा ना हो कि रमेश उसे पीट दे, lest Ramesh should beat him. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि शुड के बाद यहाँ पर वी वन भी आएगा, जो कि मॉडल वर्ब के तरह ये काम करेगा। तो सेंटेंसेस बनाना काफी आसान है, कहीं ऐसा ना हो, इसके लिए अंग्रेजी है लेस्ट और इसके बाद आएगा सब्जेक्ट, इसके बाद फिर शुड वी वन।
दिलवा दो, दिलवा दो के लिए आप प्रयोग करते हैं गेट, और गेट का मतलब है दिलवा दो, और गेट के बाद उस वर्ड को लगाएंगे जो चीजें दिलवा दो। चॉकलेट दिलवा दो तो चॉकलेट यहाँ पर नाउन हो जाएगा, कार दिलवा दो कार नाउन हो जाएगा। तो मुझे एक कार दिला दो या दिलवा दो, गेट मी अ कार। उसे बिस्कुट दिला दो, गेट मी या गेट हिम बिस्कुट्स। रिया को कुछ पैसे दिला दो, गेट रिया सम मनी। तो गेट का यहाँ पर मतलब है दिलवा दो या दिला दो। चाहे जो हो जाए, चाहे जो हो जाए का मतलब है कम वाट में। ये सभी शब्द अंग्रेजी बोलने में काफी ज्यादा उपयोगी हैं, ये सभी शब्द मस्ट चाहिए। ऐसे ज-, चाहे जो हो जाए मैं बाइक खरीदूंगा, कम वाट में I will buy a bike. चाहे जो हो जाए मैं अंग्रेजी सीखूंगा, कम वाट में I will learn english. तो कम वाट में के बाद कोई भी आप सेंटेंस लगा सकते हैं जैसा भी मीनिंग होगा। चाहे जो हो जाए वो वहां जाएगा, कम वाट में he will go there. तो सेंटेंसेस काफी आसानी से आप बना सकते हैं। अगला है यही तो, यही तो मतलब this is what. This is what को आप शॉर्ट में बोल सकते हैं, दैट्स what भी बोल सकते हैं, लेकिन वहां पर that is what होना चाहिए तब होगा। लेकिन यहाँ पर यही तो this is what या that is what भी आप कर सकते हैं। यही तो मैं कह रहा हूँ, this is what I am saying, लेकिन बेहतर होगा दिस की जगह पर दैट लगाए। यही तो रवि खोज रहा है, that is what Ravi is looking for. यही तो हम लोग सो रहे थे, this is what we were sleeping. अब यही तो लिखा हुआ है, अब यहाँ पर कोई प्लेस की बात हो रही है, और जब प्लेस की बात हो तो उसके लिए अंग्रेजी होगा that is where. That is where का शॉर्ट हो जाएगा दैट्स वेयर। यही तो वो खा रहा है। जब किसी वस्तु की बात हो तब दैट्स what या that is what सही है, लेकिन जब कोई प्लेस की बातें हो तो वेयर लगाएंगे, जब समय की बातें हो तो व्हेन लगाएंगे। इस तरीके से होता है। यही तो वो खा रहा है, अब खा रहा है तो कोई वस्तु खा रहा है, कोई चीजें खा रहा है, तो that is what he is eating. तो सेंटेंसेस ऐसे बनाएंगे, that is what बेहतर होगा this is what के जगह प्रयोग करना। उसी जगह तो, उसी जगह तो मतलब that is where. मैंने आपको बताया कि वेयर का प्रयोग तब करेंगे जब कोई प्लेस की बातें होगी। जैसे उसी जगह तो हम लोग रहते हैं, that is where we live. उसी जगह तो रवि काम करता है, that is where Ravi works. उसी जगह तो तुमने उसे पीटा, that is where you beat him, you beat him. Past का है तो बीट का पास, पास्ट बेट बोला जाता है, स्पेलिंग सेम रहेगा, पढ़ा बैठ जाता है।
जिसके बाद इसका अंग्रेजी होगा आफ्टर विच, जैसे मैं उससे मिला जिसके बाद मैं कुछ खरीदने लगा। I met him after which I started buying something. Aman school गया जिसके बाद मैं सो गया। Aman went to school after which I slept. उसने अंग्रेजी सीखा जिसके बाद एक अच्छी नौकरी पाया। He learned English, उसने अंग्रेजी सीखा, आफ्टर विच जिसके बाद he got a good job, उसने एक अच्छा नौकरी पाया। तो सेंटेंसेस ऐसे ही आप बना सकते हैं। अगला शब्द है करने या करने के बाद, और इसके लिए आप लगाते हैं आफ्टर, उसके बाद we one के साथ I N G. Ravi school से आकर खेलने जाता है, तो यहाँ पर देखिए Ravi goes to play, Ravi खेलने जाता है after coming from school, school से आकर या स्कूल से आने के बाद। प्रिया रोज किताब पढ़कर सोती है, कोई काम कर कर या कोई काम करने के बाद। Priya sleeps after reading the book या रीडिंग अ बुक डेली। मैं टहलने के बाद नाश्ता करता हूँ। I take a breakfast after walking. उसने खाना खाकर पानी पिया। He drank water after eating food. तो यहाँ पर आफ्टर ईटिंग फूड खाना खाकर या खाना खाने के बाद। अगला है उतार चढ़ाव, इसका अंग्रेजी होगा अप्स एंड डाउन। जैसे इससे प्रयोग करेंगे सब्जेक्ट वर्ब plus ups and down. उसने कई सारे उतार चढ़ाव देखा है। He has seen many ups and down. जिंदगी में बहुत सारे उतार चढ़ाव आते हैं। Many ups and down come in the life. तो ऐसे सेंटेंसेस बना सकते हैं। अप्स एंड डाउन मीन्स उतार चढ़ाव। इधर उधर, इसका अंग्रेजी होगा hither and thither. Subject verb plus hither and thither प्रयोग करेंगे। सेंटेंस देखिए, इधर उधर मत जाओ, don't go hither and thither. Suresh इधर उधर बाइक से जाता रहता है। Suresh keeps on going, keeps on going hither and thither by bike. By bike मतलब बाइक से, हिदर एंड दिदर इधर उधर। मानो, मानो का अंग्रेजी होता है एज if. वो ऐसे अंग्रेजी बोलता है मानो अंग्रेज हो। He speaks English as if he were an Englishman. अब ही के साथ तो वाज लगता है, लेकिन यहाँ पर वर इस वजह से लगा क्योंकि ये सेंटेंस काल्पनिक है, ये सेंटेंस रियल में नहीं है। आप मानो इमेजिन कर रहे हैं। आकाश ऐसे गाना गाता है मानो सोनू निगम हो। अब सोनू निगम तो आकाश है नहीं, काल्पनिक बातें हैं। तो Akash sings a song as if he were Sonu Nigam.
अमन ऐसे मुझसे बात करता है वानो मानो वो मेरा दोस्त हो। Aman talks to me as if he were my friend. तो यहाँ पर सेंटेंसेस आसानी से आप बना सकते हैं। अगला शब्द है और कैसे। इसके लिए अंग्रेजी है हाउ एल्स। जैसे how else plus helping verb, subject main verb plus object plus question mark. तुम और कैसे इसे करोगे? How else will you do it. उसने और कैसे यह जाना? How else did he know it. Riya और कैसे किताब पढ़ती है? How else does Riya read the book. यहाँ पर सेंटेंसेस ऐसे ही आप बना सकते हैं। हाउ एल्स मतलब और कैसे। So guys, thanks for watching, that's all for today.